Hello students, welcome to Magnet Brains. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे से होंगे. So, my name is Neha Verma from kindergarten. So, students, आज हम फिर अपनी पंच तंतर की कहानी की सीरीज में आप के लिए एक और कहानी लेकर आए हैं जिसका नाम है गौलिन का सपना. So, students, ये जो कहानी है ये बहुत ही मज़ेदार भी है और इस कहानी से हमें बहुत कुछ सीखने को भी मिलेगा. तो सबसे पहले, students, गौलिन कौन होती है? गौलिन वो होती है जो दूद बेचने का काम करती है. वो घर-घर जाकर दूद बेचा करती है. ठीक है, students? तो गौलिन का सपना, क्या सपना देखा गौलिन ने? चलो सुनते हैं कहानी के द्वारा. So, students, ये कहानी एक गौलिन की है जिसका काम ता भाई, रोज दूद बेचना, दूद इखटा हो जाता था और वो पूरे गाउं में घूम-घूम कर दूद बेचा करती थी. अब एक दिन उसके पास काफी सारा दूद इखटा हो गया. काफी सारा. उसका पूरा घरा भर गया दूद से. अब तो आज वो बहुत खुश थी भाईया. क्योंकि उसे लगा, अरे वाँ, आज तो मेरे पास इतना सारा दूद है. और ये दूद तो मैं बेचूंगी. बस ये सोचते सोचते खुशी से वो जा रही थी. और जाते जाते वो सपनों में खो गई. फिर क्या हुआ? उसने क्या सपना देखा? उसने सपना देखा कि मेरे पास तो बहुत दूद है. मैं सारा दूद बेच दूँगी. उससे बहुत सारे पैसे कमाऊंगी. है ना? उसने देखा कि मैं तो बहुत सारे पैसे कमाऊंगी. उसके बाद उसने देखा, इन पैसों को बेच कर मैं बहुत सारे अंडे खरीदूंगी, है न, उसने दूद बेचा, उसके बाद उसने सोचा जो पैसे आएंगे उनसे वो अंडे खरीदेगी, अब अंडे भी आ जाएंगे उसके पास, अब अंडों को रखने के बाद वो क्या करेगी उसके बाद अंडों में से निकलेंगी मुर्गियां क्या निकलेंगी अंडे जब फूटते हैं तो चूजे निकलते हैं चूजे बड़े हो कि क्या बन जाते हैं स्टूदंस मुर्गियां तो अंडों में से मुर्गियां बन जाएंगी और बहुत सारे अंडों में से बहुत सारी मुर्गियां निकलेंगी उसके बाद बहुत सारी मुर्गियां बहुत सारे अंडे देंगी देर सारे अंडे हो जाएंगे उसके पास अब वो क्या करेगी? इन अंडों को वो फिर से बाजार जाके बेच देगी और फिर खरी देगी वो एक भेड़ अब उसने अंडे खरी दे, मुर्गियां हो गई, मुर्गियों से फिर अंडे हो गई, फिर वो उनको बेच कर भेड़ खरी देगी Students, ये सब वो सपना देख रही थी, ठीक है, वो जाय जा रही थी और सपने में खो गई थी अब उसने सोचा कि भेड़ भी आ गई उसके सपने में, अब भेड़ से क्या मिलता है? उन, तो भेड़ उसको देगी नरम नरम, मुलायम, मुलायम, रंग बिरंगा उन अब उन से वो क्या करेगी? अपने लिए बनाएगी एक स्वेटर, क्या बनाएगी? स्वेटर, बड़ा सुन्दर सा, खुपसूरत सा स्वेटर और उस स्वेटर को पहन कर वो जाएगी राजा के महल में, अब राजा के महल में जो राजकुमार है, वो उसको देख लेगा चुपके से और वो उसे बहुत पसंद करने लगेगा और वो अपनी मा से बोलेगा कि मामा मैं तो उस गौलन से शादी करना चाहता हूँ, मा बोली कि जाओ उसे मना लो शादी के लिए, लेकिन जब राजकुमार मेरे पास शादी का प्रस्ताव लेकर आएगा, तो मैं उसको मना कर दूँगी क्या सोचा गौलन ने कि मैं उसको मना कर दूँगी और मना करने के चक्कर में गौलन ने अपना सर्यू जटक दिया और जैसे ही सर जटका, उसका दूद का घड़ा नीचे गिर गया और फूट गया तो क्या हुआ, पूरा दूद जमीन पे नीचे गिर गया और गौलन सपने से उसके सपना नींद टूट गई और वो जाग गई, फिर उसने सोचा अरे ये क्या हुआ, ये तो सपना था, मैं सपने में इतनी आगे निकल गई और जो हकीकत में मेरा दूद था, वो तो नीचे गिर के पूरा बरबाद हो गया तो ना तो उसको पैसे मिले, ना तो उसको अंडे मिले, ना तो मुर्गी, ना तो भेड, ना तो ऊन और ना तो राजकुमार स्टूरंस क्यों नहीं मिले क्योंकि ये तो सिर्फ कोरा सपना था है ना स्टूरंस तो देखो गौलिन देख रही थी खुली आँखों से सपने है ना उसके पास सिर्फ दूद जादा आया था अगर वो सपना ना देखकर उस पूरे दूद को गाउं में बेचती तो वाकरी में उसके पास बहुत सारे पैसे आते फिर वो आगे सोचती कि पैसो का क्या करना है वो तो सिर्फ दूद से ही इतना सारा सपना बुनने लगी और आखिर में क्या हुआ? सपने चकना चूर हो गए है ना स्टूरेंस? तो थीना मज़ेदार कहानी है ना? तो इसलिए कहते हैं स्टूरेंस कभी भी खुली आखों से सपना नहीं देखना चाहिए क्यों? देखिए इस कहानी से हमने एक और क्या चीज़ सीखी हमें खुली आखों से सपने नहीं देखना चाहिए बलकि सफलता पाने के लिए महनत करनी चाहिए तो समझे आप? गौलिन ने क्या किया? खुली आखों से सपना देखा लेकिन क्या उसको सफलता मिली? बिल्कुल नहीं अगर इसकी जगे वो महनत करती घर घर जाकर दूद बेचती तो जरूर उसके सपने पूरे हो सकते थे है ना स्टूरंस तो बस कहानी को enjoy करिए और कहानी से जो हमने सीखा है उसको हमेशा याद रखिए कि सपना कभी मत देखो, सपना पूरा करने के लिए महनत करो तो ये थी हमारी पंचतंत्र की कहानी गौलिन का सपना तो ये कहानी आपको मिल जाएगी हमारी Magnet Brains की वेबसाइट पर आप Google करिए हमारी वेबसाइट ओपन होगी यहाँ पे आप kindergarten में जाएए students या extra learning में जाएए यहाँ पे आपको कहानिया भी मिलेंगी, पंचतंत्र की कहानिया भी मिलेंगी कवीताइं भी मिलेंगी और kindergarten का पूरा syllabus भी मिलेगा और के students तो ये सब कुछ आपको मिलता है Magnet Brains पर और यहाँ पे students क्या मिलता है आपको यहाँ पे students केजी से class 12 तक online school education बिलकुल free में मिलती है तो बस कहीं और जाने के जरुवत ही क्या है students पंचतंत्र की कहानिया देखते रहिए और उनको सुनके आप बहुत मज़े करिए और उनसे बहुत कुछ सीखिए भी ओके students तो बाबाई, take care